वो भाई साब क्या ही साउंड है वो भाई साब हेलो दोस्तों टेकनिकला मेरी यूट्योब चैनल में आपका स्वावत है आज की इस वीडियो में हम Lamborghini Countach Car का Mode इंस्टॉल करने वाले हैं तो वीडियो पसंद एगी तो लाइक करें चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस Car Mode को इंस्टॉल करने के लिए आपको सिर्फ OpenAV की ज़रूरत होगी उसका इंस्टॉलेशन का वीडियो आपको डिस्रुप्चन में मिल जाएगा इसको एकस्ट्रेक कीजिए एकस्ट्रेक करने के बाद एक फोल्डर आएगा इसको पिन के जिये इसको पिन कने के बाद GT5 में फोल्डर को पिन किजिए GTFI main folder को पिन करने के बाद Mars का फोल्डर दिखराइनास को पिन कीजिए अगर आपके पास Mars का फोल्डर नहीं है तो create कीजिए Mars के फोल्डर को create करने के बाद इस update folder को copy कीजिए copy करने के बाद Mars के फोल्डर में paste कीजिए Mars के फोल्डर को create करने के बाद smarts folder को open कीजिए उसका बाद update में जाई है उसका बाद hcc4 dlcpacks उसका बाद एश्य कि अब वो folder पर आजए है आने बाद यहाँ यहाँ को एक folder मिल जाएगा hrbi yanvo double iidlpi yid 004 इस folder को gtfi dlcpacks में drag and drop कीजिए इस folder को gtfi dlcpacks में drag and drop करने के बाद gtfi main folder को close कीजिए उसका बाद hrbi फोल्डर पर आजए आने बाद यहाँ रीड में का एक चज़्य कमें दिखरा आनास को पिन कीजिए इसको पिन करने के बाद यहाँ का एक लाइन मिलेगी आइटम dlcpacks hrbi1dlpi8004 item इस लाइन को कापी कीजिए कापी करने के बाद बैक आ जाईए बैक आने के बाद ओपेने वी को उपेन कीजिए ओपेने वी ओपेन होने के बाद edit mode पे क्लिक कीजिए यस उसके बाद marks में जाईए उसके बाद update update.rpf common data उसके बाद नीचे आ जाईए नीचे आने बाद यहाँ dlc list xml का एक तेजित रानास test पो राइट क्लिक कीजिए राइट क्लिक करने के बाद edit में जाईए है एटइट में जाने के बाद नीचे आजईए नीचा आने बाद यहाँ last में copy की हुई line को paste कीजिए copy की हुई line को last में paste करने के बाद save कीजिए तो दोस्तों हमारा installation हो चुका है done, चलो ग जीटिएफ अफिन करते हैं तो दोस्तों, जीटिएफा वेपिन करने के बाद, आप कौनसे भी ट्रेनर से इस कार को स्पॉन कर सकते हो. यहाँ आपको इस कार का मॉडल है, हम आपको मैनुवल्ली टैप करना होगा. इतना टैप करने के बाद, इंटर कीजिए. तो दोस्ता हम देख सकते हो, लंबॉर्गिनी काउंटच कार आ गई है, यहाँ देख सकते हो, ओ भाई साव. यहाँ देख सकते हो, कार आ गई है. यहाँ देख सकते हो, इसका इंटीरियर. ओ घसाओ. यहाँ देख सकते हो, लंबॉर्गिनी के बैजिंग, और यह पीछे से सियान जैसी लग रही है. चलोग हम इस कार को ले लेते हैं. मैं आपको फिर से इसका सौन सुना देता हूँ. ओ भाई साव, क्या ही सौन है. मुभा साव, इसके हेडलाइट्स, मैं आपको इसका इंटीरियर भी दिखा देता हूँ. तो भाई साव, क्या ही इंटीरियर है. यह आप देख सकते हो, पीछे इसका इंजन है. इसका मीटर आप देख सकते हो. मैं इस कार के सब डोर्स को ओपिन कर देता हूँ. यह आप देख सकते हो, मैंने इसके सब डोर्स को ओपिन कर दिया है. यह आप देख सकते हो. यह आप देख सकते हो, इसके इंजन. चलो, मैं इसके सब डोर्स को क्लोस कर देता हूँ. इसमें आपको एक्स्टाद भी मिल जाएंगे. यह हम देख सकते हो. इसमें आपको दो एक्स्टाद भी मिल जाएंगे. चलो, अब हम इसकार का नाइट का लूप देख लेते हैं. यह हम देख सकते हो, इसकार का नाइट का लूप. अब हम इसकार का साउंड और इसकार की टॉप स्पीड को देख सकते हो. इसके इंडिकेटर्स. इसके हेट लाइट्स. चलो, अब हम इसकार का साउंड और इसकार की टॉप स्पीड को देख लेते हैं. नुप भाज साउंड इसकार का. वह भाशाब वह भाशाब 180 200 220 240 250 260 brakes brakes भी मस्ट है सके वह भाशाब क्याई खतरना कार है तो दोस्तों यही था इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसानेगा तो लाइक करें शेर करें और इसी तरह के वीडियो के लिए अमारे शूटूप चानल को सब्सक्राइब कीजिए थैंस वर वाचिंग